अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे एक्सरसाइज 1.6। अब एक्सरसाइज 1.6 में हमारे पास क्या है, इसमें हमने बोडमास रूल यूज़ करना है। अब बोडमास रूल क्या है? B stands for bracket, O of, D division, M multiplication, A addition and S subtraction. Means कि हमने जब अपने क्वेश्चन स्टार्ट करना है तो हमने पहले ऊपर ये देखना है कि हमने उस क्वेश्चन को पहले डिवाइड करना है, मल्टीप्लाई करना है, ऐड करना है या सब्ट्रैक्ट करना है। जस्ट लाइक ये देखें, अब इस क्वेश्चन में माइनस आ गया हुआ है और प्लस भी आ गया हुआ है। अब कैसे पता चलेगा कि पहले हमने ये वाला ऑपरेशन सॉल्व करना है या ये ऑपरेशन सॉल्व करना है? ये हमें बॉडमास रूल से पता चलेगा। यहाँ पे सबसे पहले क्या है बॉडमास रूल में? ब्रैकेट, ब्रैकेट तो इस फंक्शन में है ही नहीं है। सेकंड पे है डिवीजन, डिवीजन है नहीं। नेक्स्ट मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन नहीं कर यहाँ है। एडिशन, अब एडिशन है हमारे पास, इसलिए सबसे पहले हम ऐड करेंगे, देन उसके बाद हम सब्ट्रैक्ट करेंगे। फर्स्ट सेवन क्वेश्चंस इस तरह एडिशन और सब्ट्रैक्शन वाले। आगे एट से फिफ्टीन तक डिवीजन और मल्टीप्लिकेशन वाले हैं। पहले हम एडिशन और सब्ट्रैक्शन को देख लेते हैं। एक्सरसाइज की तरफ आ जाएं। क्वेश्चन नंबर वन है seventy two minus fifty plus twelve. अब बॉडमास रूल के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन में हमारे पास एडिशन और सब्ट्रैक्शन है, लेकिन हम सबसे पहले क्या करेंगे? एडिशन। सबसे फर्स्ट स्टेप होता है कि हमने क्वेश्चन को रिपीट करना होता है। जैसे क्वेश्चन लिखा है, इक्वल मस्ट लगाना है, इक्वल लगा के हमने क्वेश्चन को रिपीट करना है। उसके बाद सबसे पहले हमने एडिशन करनी है। Seventy two as it is, plus twelve यहाँ लिखा हुआ है, इसको सेवेंटी टू के साथ लिख लें, प्लस ट्वेल्व माइनस फिफ्टी को अलग कर लें। इन दोनों को ऐड किया, ये आ गया eighty four, eighty four minus fifty, इन दोनों को माइनस किया thirty four answer. Question number two, forty five plus forty four minus twenty eight. हमने पहले क्या करना है? ऐड करना है। यहाँ पे पहले ऐड ही लिखा हुआ है उन्होंने, इसलिए हम फोर्टी फाइव और फोर्टी फोर को ऐड कर लेंगे, देन इसको ट्वेंटी नाइन में से माइनस कर देंगे, ये आ गया सिक्सटी वन आंसर। नेक्स्ट है question number three, fifty six minus twenty two plus twenty one. Question repeat किया।